हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम सीखेंगे ioncudos में मार्क्स को कैसे अपलोड करते हैं। तो ioncudos हमारा आउटकम बेस्ड एजुकेशन सॉफ्टवेयर है। तो इसमें हमें मार्क्स अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको इस लिंक पे जाना होगा। इसको टाइप करने के बाद ये आपका लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। फिर अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड इसमें आप इनपुट करेंगे और साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद आपको जाना है अटेनमेंट। अटेनमेंट के बाद आपको जाना है सी आई ए डाटा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है सी आई ए डाटा इंपोर्ट। फिर यहाँ पे डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है, प्रोग्राम बीटेक, करिकुलम यानी कि सेशन कौन सा है आपका, उसके बाद कौन सा सेमेस्टर है। फिर आप यहाँ पे देखेंगे डाटा आपको विजिबल हो जाएगा। तो करते हैं। देखिए यहाँ पे मेरा department civil, programme BTech, session second year के लिए मेरा 2017 से 21 और सेमेस्टर 3। इसमें देखिए मेरा सेक्शन बी सर्वेइंग के मार्क्स मुझे अपलोड करने हैं, ठीक है, सेक्शन बी के सर्वेइंग के। तो मैं इसमें जाऊंगा यहाँ पे ऐड एंड मॉडिफाई मार्क्स, ठीक है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया। उसके बाद आपका ये ओपन हो जाएगा page C I A data import. यहाँ पे देखिए मुझे पी यू ई के मार्क्स अपलोड करने हैं, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले पी यू ई का एक टेम्पलेट डाउनलोड करूँगा, फॉर्मेट। मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे देखिए आप ये डाउनलोड होने लगा फॉर्मेट। ये फॉर्मेट ओपन हो गया है। इसे एनेबल एडिटिंग करते हैं। देखिए फॉर्मेट सेम वैसा ही है जैसा आपने गैप एनालिसिस के लिए बनाया है। इसमें बस सेशन लिखा हुआ है, रोल नंबर है और स्टूडेंट का नेम है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर वन का ए, वन का बी, वन का सी, इस तरह से आपको दिया हुआ है और लास्ट में है आपका ग्रैंड टोटल मार्क्स। तो सबसे पहले मैं रोल नंबर को बना लेता हूँ असेंडिंग ऑर्डर में, और अब जो मैंने गैप एनालिसिस किया है उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं पहले फ़िल्टर लगाता हूँ सबसे ऊपर, और मैं इस रोल नंबर को भी असेंडिंग ऑर्डर में कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ सारे मार्क्स, कॉपी, और शीट में पेस्ट करता हूँ as a value. Special paste में जाके एज ए वैल्यू करना है आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फॉर्मूला लगाना है टोटल का। तो टोटल फॉर्मूला लगाने के लिए हॉरिजॉन्टल में सिलेक्ट करा हमने हॉरिजॉन्टल रो ग्रैंड टोटल तक और यहाँ पे सम पे क्लिक कर दिया। ये सम हो गया, इसी को हम नीचे तक लगा देते हैं। ये हो गया आपका टोटल। अब इस शीट को, शीट क्या है, बी टेक सी दो हज़ार सत्रह इक्कीस पी यू ई वन, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए कि इंपोर्ट का ऑप्शन, डाउनलोड से हमने टेम्पलेट डाउनलोड किया, उसे मार्क्स कॉपी किए। अब इंपोर्ट में क्लिक करेंगे। इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है अपलोड। यहाँ पे शीट ओपन करने के लिए पूछेगा, तो जो शीट में मैंने टेम्पलेट में मार्क्स कॉपी किए थे उसको ओपन कर लेता हूँ। थोड़ा सा टाइम लेगा यहाँ पे। देखिए अपलोड हो गई। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान करना है, रिमार्क्स को। आपको रिमार्क्स चेक करना है कि रिमार्क्स पूरा ब्लैंक होना चाहिए। देखिए मैं चेक करता हूँ, देखिए टेंथ रिमार्क में क्या है कि मैंने जो क्वेश्चन नंबर वन बी है टू मार्क्स का है, उसमें ग्रेटर देन मार्क्स से नंबर दिए हैं। तो टू बी में देखते हैं क्या है। टू बी में देखिए यहाँ पे मैंने थ्री मार्क्स दिए हैं जबकि ये टू मार्क्स का है। तो ये आपको एक बार है ना रिमार्क्स चेक चेक कर लेना है, ठीक है। तो ये रोल नंबर एटीन को और रोल नंबर नाइन ज़ीरो एट, ये दो मिस्टेक हैं, तो इसको मैं कैंसिल करूँगा यहाँ से और दोबारा इस सीट को ओपन कर लेते हैं। इस शीट में देखिए एक तो यहाँ पर ये मार्क्स थे और एक मेरे यहाँ पर ये मार्क्स मिस्टेक्स थी। इसको सेव कर देते हैं। अब दोबारा से इंपोर्ट करते हैं इसको। अपलोड, ये अपलोड हो चुका है। अभी भी रिमार्क में एक है मेरा ये, इसको ठीक कर लेंगे। एक ही रिमार्क है, एक और रिमार्क है, शायद ये सेव नहीं हुआ, इसको हम कैंसिल करते हैं। ठीक है, आप रिमार्क ठीक करने के बाद आपको बस एक्सेप्ट करना है। फिर भी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। देखिए अपलोड हो चुका है और रिमार्क अब हमारा पूरा ब्लैंक है, इसको एक्सेप्ट करना है यहाँ से।
यहाँ पे आपको व्यू करना है तो आप व्यू भी कर सकते हैं। इस तरह से आपके मार्क्स ये व्यू होंगे। ठीक है, इसी तरह आपको अटेनमेंट में जाना है, सी आई ए इम्पोर्ट डाटा, और यहाँ पे डिपार्टमेंट, प्रोग्राम, करिकुलम सब सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि मैंने सर्वेइंग का मार्क्स को मॉडिफाई किया है, इसमें केवल पी यू ई मार्क्स के मैंने मार्क्स अपलोड किए हैं। इसे देखिए यहाँ पे अपलोड का एक मार्क्स आ चुका है, एक सिंबल। तो इसी तरह आपको sessional one, sessional two, assignment, quiz सभी के मार्क्स इस तरह से अपलोड करने हैं। और किसी भी इंक्वायरी के लिए प्लीज़ मुझे कांटेक्ट करें। Thank you.